तो चलिए दोस्तों, आज 10 जून को बनने वाले Haryana Current Affairs के क्वेश्चंस इस वीडियो में हम रिवीजन कर लेते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारी सभी पिछली वीडियो को पीडीएफ के रूप में भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। कोई भी प्रॉब्लम होने पर स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए, हम जल्द से जल्द आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवा देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। पहला प्रश्न है, हाल ही में जारी की गई आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में भारत की शेफाली वर्मा किस स्थान पर है? तो ये हैं पहले स्थान पर। शेफाली वर्मा ने सचिन तेंदुलकर के 30 साल पुराने उस रिकॉर्ड को तोड़ दिया है जो सचिन ने 16 साल की उम्र में पहला अंतर्राष्ट्रीय अर्धशतक लगाने के साथ अपने नाम किया था। 15 साल की उम्र में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय अर्धशतक बनाने के साथ ही शेफाली वर्मा सबसे कम उम्र में अंतर्राष्ट्रीय अर्धशतक लगाने वाली क्रिकेटर बन गई हैं। आपको बता दूं कि शेफाली वर्मा जो हैं, इनका जन्म 28 जनवरी 2004 को रोहतक में हुआ था और ये राइट हैंड जो बैटिंग है वो करती हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने 2024 से 31 के लिए वैश्विक क्रिकेट कैलेंडर की घोषणा की है, जिसमें क्रिकेट विश्व क्रिकेट टूर्नामेंट के अंदर महत्वपूर्ण बदलाव शामिल किए गए हैं। आईसीसी ने यह भी घोषणा की है कि 2025 और 2029 में 8 टीमों की चैंपियनशिप ट्रॉफी की मेज़बानी की जाएगी। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि आईसीसी की फुल फॉर्म है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद और इसकी स्थापना सन 1909 में हुई थी। इसका मुख्यालय संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में है और इसके अध्यक्ष ग्रेग बार्कले हैं। इसके फिलहाल सीईओ जो हैं वो मनु साहनी नियुक्त किए गए हैं। इसके बाद है, सड़क कनेक्टिविटी और घरों में गैस कनेक्शन प्रदान करने के मामले में हरियाणा का कौन सा स्थान आया है? तो ये आया है पहला स्थान। तो हरियाणा ने काफ़ी सारी चीज़ों के अंदर अपना 100% दिया है, जिस प्रकार से घरों में गैस कनेक्शन 100% हो चुका है, सड़क कनेक्टिविटी 100% हो चुकी है, इंटरनेट घनत्व और मोबाइल टेली घनत्व भी 100% हो चुका है, शहरी क्षेत्र में जल निकासी सुविधा भी 100% के बराबर ही है, 97.04%, घरों तक स्वच्छ जल की पहुंच भी 97.57% और वेस्ट रिसाइकलिंग उपयोग जो है वो 95% तक है। तो यहाँ पर काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं आप देख सकते हैं और इन्हें अच्छे से ध्यान करके रखिए, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो एग्जाम्स के अंदर पूछे जा सकते हैं। इसके बाद है, हरियाणा की पूर्व स्वास्थ्य मंत्री कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो ये थी डॉक्टर कमला वर्मा। हरियाणा की पूर्व स्वास्थ्य मंत्री कमला वर्मा का निधन हो गया है। जानकारी के मुताबिक पूर्व मंत्री डॉक्टर कमला वर्मा कुछ समय पहले कोरोना की चपेट में आ गई थी। कोरोना को हराने के बाद उनके शरीर पर सूजन आ गई, वहीं चेहरे पर सूजन थी, वे ठीक से बोल भी नहीं पा रही थी। ये भाजपा की पहली महिला प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। आपातकाल के दौरान ये जेल में भी रही हुई हैं।
उन्नीस सौ सतहत्तर में ये यमुनानगर से चुनाव जीती थी, तब उन्हें स्वास्थ्य मंत्री बनाया गया था। वहीं इसके अलावा दो बार उन्हें कैबिनेट मंत्री भी बनाया गया। पिछले साल पीएम नरेंद्र मोदी ने उनके साथ संवाद भी किया था। हालांकि वे लंबे समय से राजनीति में सक्रिय नहीं थी। इसके बाद है स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने सरकारी कर्मचारियों, पेंशनों, पारिवारिक पेंशनों और आश्रितों को सीमित कैशलेस चिकित्सा सुविधा में अब किस बीमारी को भी जोड़ दिया है? तो ये जोड़ा गया है कोविड नाइन्टीन बीमारी को। स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कहा है कि सरकारी कर्मचारियों, पेंशनों, पारिवारिक पेंशनों और आश्रितों को सीमित कैशलेस चिकित्सा सुविधा में अब कोविड नाइन्टीन बीमारी को भी जोड़ दिया गया है ताकि संबंधित मेडिकल बिलों की प्रतिपूर्ति की जा सके। बीमारी के संबंध में प्रदान किए गए उपचार के बिलों को प्रतिपूर्ति के लिए संबंधित विभाग के डीडीओ को प्रस्तुत किया जाएगा। इन आदेशों को तुरंत प्रभाव से लागू किया जाएगा। इस योजना के तहत हृदय रोग, मस्तिष्क रक्तस्राव, बिजली का झटका, कोमा, तीसरे और चौथे स्तर का कैंसर तथा दुर्घटनाएं आदि शामिल हैं। छह जानलेवा आपात स्थितियों में कैशलेस सुविधा प्राप्त होगी, जिसमें पाँच लाख रुपए तक की कैशलेस चिकित्सा सुविधा दी जाएगी। इसके बाद है डाक विभाग ने डाक से अस्थियां भेजने व मान्यताओं के अनुसार सभी प्रबंधों के साथ विसर्जन की सुविधा देने की शुरुआत कब से की है? तो ये की गई है इकतीस मई से। कोरोना महामारी ने जीवन के कई नियमों को बदल दिया है। लोगों ने दर्द झेला है, अपनों को खोया है। दर्द से उभरी संवेदनाएं लॉकडाउन के नियमों के चलते बंधक सी बन गई हैं। लोग अपनों के अंतिम सफ़र की सभी रस्में पूरी नहीं कर पा रहे हैं। अस्थि विसर्जन तक के लिए नियमों में छूट का लंबा इंतजार लोगों को करना पड़ रहा है। ऐसे में अब डाक विभाग की एक नई पहल इन संवेदना और मान्यताओं की रस्मों को पूरा करने में मदद करने जा रही है। डाक विभाग ने डाक से अस्थियां भेजने व मान्यताओं अनुसार सभी प्रबंधों के साथ विसर्जन की सुविधा देने की शुरुआत की है। इकतीस मई से इसका आगाज हो चुका है। अस्थि विसर्जन हरिद्वार, वाराणसी, प्रयागराज व गया के अंदर की जाएंगी। इस सुविधा में विभाग का ओम दिव्य दर्शन यानी कि ओडीडी सामाजिक धार्मिक संस्थान सहयोग कर रही है। इसमें विसर्जन और श्राद्ध करने में होने वाला खर्च डाक विभाग लोगों से नहीं लेगा, ये खुद डाक विभाग के द्वारा ही वहन किया जाएगा। इसके बाद है हरियाणा के किस जिले में पहली बार स्ट्रॉबेरी का बाग लगाने के लिए विभाग अनुदान देगा? तो ये देगा झज्जर के अंदर। पहले झज्जर जिले ने अमरूद के नाम से पहचान बनाई, वहीं अब स्ट्रॉबेरी के क्षेत्र में भी अपना पांव जमाने की ओर कदम रख रहा है। जिले में पहली बार स्ट्रॉबेरी का बाग लगाने के लिए विभाग अनुदान दे रहा है। जिले के बागवानी विभाग को पहली बार 50 एकड़ में स्ट्रॉबेरी का बाग लगाने का लक्ष्य मिला है। विभाग के द्वारा बीस हजार रुपये प्रति एकड़ से अनुदान दिया जाएगा। इसके बाद है हरियाणा में सेल्फी विद डॉटर डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 9 जून को।
छः साल पहले 9 जून को हरियाणा के जींद जिले की धरती से एक ऐसे अभियान की शुरुआत हुई थी जो अब दुनिया के कई देशों में बड़ी मुहिम बन चुका है। इस अभियान का नाम सेल्फी विद डॉटर अभियान है, जो कि पूरी तरह से बेटियों को समर्पित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने विदेश दौरों के दौरान बीबीपुर गांव के पूर्व सरपंच सुनील जागलान के इस अभियान की दिल से खोलकर तारीफ भी कर चुके हैं। तत्कालिक राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने बेटियों के चेहरे पर मुस्कान लाने और उनके माता-पिता को गर्व का एहसास कराने वाले इस अभियान को स्वीकार अंगीकार किया था। हरियाणा से आरंभ हुए इस अभियान से अब नेपाल देश की बेटियों और उनके माता-पिता ने भी खुद को जोड़ लिया है। 9 जून को हर साल 2015 से सेल्फी विद डॉटर डे राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित किया जा रहा है। पिछले साल 9 जून को चंडीगढ़ के कॉर्मल कॉन्वेंट स्कूल की 10वीं क्लास की साधारण छात्रा अन्वी अग्रवाल इस अभियान की सिग्नेचर्स ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। इससे पहले मनु भाकर, साइना नेहवाल, साक्षी मलिक, दीपा मलिक और गीता फोगाट सरीखी नामचीन हस्तियां सेल्फी विद डॉटर अभियान की ब्रांड एम्बेसडर रह चुकी हैं। मेवात की 5 लड़कियों ने इस अभियान के लिए बेहतरीन काम किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने विदेश दौरे के दौरान 8 बार बेटियों को प्रोत्साहित कर इस अंतर्राष्ट्रीय अभियान की सराहना की है। सेल्फी विद डॉटर अभियान के फाउंडर सुनील जागलान के अनुसार इस अभियान के तहत माता-पिता अपनी बेटियों के साथ सेल्फी लेकर हमारे ऑनलाइन म्यूजियम्स पर अपलोड, अपलोड कर सकते हैं। सेल्फी अपलोड करने के बाद यदि वह दोबारा इसे डाउनलोड करते हैं तो उस सेल्फी पर हमारी ब्रांड एम्बेसडर के साइन मिले, अ, जो हैं वो मिलेंगे। अब तक इस म्यूजियम में करीब 1.5 लाख सेल्फी अपलोड हो चुकी हैं। पिछले 9 मई को यह अभियान नेपाल के अंदर लॉन्च किया गया। इस एक माह में नेपाल ने करीब 1500 सेल्फी और भारत समेत अन्य देशों से 35,000 सेल्फी ऑनलाइन म्यूजियम में अपलोड हुई हैं। नेपाल में टिकटॉक पर हैशटैग सेल्फी विद डॉटर करीब 5 करोड़ व्यूज के साथ पहले स्थान पर ट्रेंड कर रहा है। सुनील जागलान ने बताया कि सेल्फी विद डॉटर अभियान के 7वें साल में प्रवेश के मौके पर 9 जून को इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा, किया गया, जिसमें केंद्रीय राज्य मंत्री राव इंद्रजीत और नेपाल की महिला एवं बाल विकास मंत्री जूली कुमार महतो शामिल हुई थी। राव इंद्रजीत 2 बेटियों के पिता हैं। जूली महतो नेपाल के उप प्रधानमंत्री की धर्मपत्नी हैं। इस बार नेपाल में भी सेल्फी विद डॉटर डे मनाया जा रहा है। इस दिन बेस्ट 3 सेल्फी को 21,000, 11,000 और 5100 रुपये का पुरस्कार दिया जाएगा। तो यहाँ पर हमारे आज के Haryana Current Affairs के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। अब देख लेते हैं हम कल के क्वेश्चन का आंसर। कल हमने आपसे पूछा था कि टोक्यो ओलंपिक्स में हरियाणा की किस पहलवान ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप का अपना पहला गोल्ड मेडल जीता है, तो इसका राइट आंसर है विनेश फोगाट ने। टोक्यो ओलंपिक्स का टिकट हासिल कर चुकी भारतीय स्टार पहलवान विनेश फोगाट ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप का अपना पहला गोल्ड मेडल जीत लिया है। उन्होंने चीनी ताइपे की मेंग सुआन सी को हराया। इस टूर्नामेंट में यह विनेश का पहला गोल्ड मेडल है। इससे पहले उन्होंने इस चैंपियनशिप में अब तक 7 पदक हासिल किए थे, जिसमें 3 रजत पदक शामिल थे।
तो यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट ने भी इसका आंसर दिया था, तो ये अच्छी बात है। जितने भी स्टूडेंट आंसर देंगे उनके लिए उतनी ये अच्छी चीज़ें हैं, क्योंकि ये इससे जो ये क्वेश्चंस हैं ये आपको याद भी रह जाते हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं आज का बनने वाला क्वेश्चंस। हरियाणा के किस गांव में दुर्लभ संस्कृति से जुड़ी हुई वस्तुएं एवं अवशेष मिले हैं? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, भट्ट, टिब्बी, हंसपुर या फिर नेहला। आपको आंसर मालूम हो या ना हो, आपको कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताना है। इससे आपके दिमाग में कहीं ना कहीं ये बैठ जाते हैं कि हाँ इसका मैंने सही आंसर बताया था तो ये था, अगर गलत बताया था तो भी आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि हाँ वो मैंने गलत आंसर बताया था, ये नहीं था बल्कि ये आंसर था। तो ज़रूर बताइएगा आंसर इसका क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर। तो आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। फिर मिलेंगे ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।